तो दोस्तों यह जोगाना है वो है D sharp minor का ठेक है तो आपको इसी के note से starting करनी पड़ेगी जूकी है second string और 11th fret तो देखिए तो सबसे पहले बात कर लेता है notes की मैं सबसे पहले single single notes पर जाओंगा ठीक है तो देखिए सबसे बाता second string और 11th fret 11th 12th फिर 1st string पर 9th और 11th ठीक है उसके बाद 11th 9th 11th 13th 11th 9th 8th 9th ठीक है उसके बाद 9th 8th 9th 11th फिर second string पर आजेए 12th 11th 12th उसके बाद 1st string और 11th fret हम कुछ इस तरह से करेंगे एक बार बजाया फिर दूसरी बारी में ऐसे में थोड़ा slide करके छोड़ देंगे ठीक है तो ठीक है ये करा उसके बाद ऊपर वाली string पर second string पर 9th 11th 12th 11th ठीक है और आपको last के instrumental part के लिए कुछ इस तरह से बजान होगा 1st string 14th fret फिर 13th फिर 11 और फिर आजए ही आप second string पर second string पर भी 14th फिर 12th और last में 11 यहाँ पर आपको खतम होगा और फिर आपको यहीं से start हो जाए ठीक है दोस्तों तो दोस्तों मैं अब इसे बहुत ही जादा slow play करूँगा ताकि आप ध्यान से देख लें कि कौन कौन सा note कितनी बार बजाए है कि अचाए है कर ददोस्त हो dennश से में अप्या है कर दो कर दो कर दो कर दो